नमस्कार, जय मां अम्बे। शक्ति की आराधना का पर्व Navratri. नवरात्र शब्द नौ अहो रात्रि का बोध कराता है। इस समय शक्ति के नौ रूपों की उपासना की जाती है। ये सौभाग्य की बात है कि हमारे छत्तीसगढ़ पर देवी की विशेष कृपा है। यहाँ तक कि हम अपने छत्तीसगढ़ को छत्तीसगढ़ी महतारी की संज्ञा देते हैं, क्योंकि यह भूमि अतुल संपदा एवं प्रकृति के वरदानों से संतानों का लालन पालन करती है। माँ का प्रकृति प्रेम ऐसा है कि छत्तीसगढ़ की धरती में माँ भगवती घनघोर जंगलों, पर्वत, छोटी पहाड़ियों एवं गुफाओं में साक्षात विराजमान है। भगवान शिव की अर्धांगिनी माता सती के अंग हमारे प्रदेश में भी कई स्थानों पर गिरे हैं। फलस्वरूप छत्तीसगढ़ की भूमि भी 51 शक्तिपीठों में महत्व रखती है। इन्हीं में से एक छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले में Ratanpur स्थित मां Mahamaya देवी का मंदिर कहा जाता है। इस स्थान पर माता का स्कंद अर्थात कंधा गिरा था। अलौकिक तेज एवं अतुल आभा मंडल के लिए मां Mahamaya की प्रतिमा के दर्शन करते ही एक आध्यात्मिक तेज का अनुभव होता है। आपको ज्ञात होगा कि बस्तर जिले में मां दंतेश्वरी का दिव्य मंदिर है। यहाँ मां सती के दांत गिरे थे, क्योंकि यही वह समय था जब सतयुग में सभी शक्तिपीठों का निर्माण हुआ था। अतः इस स्थान को दंतेश्वरी शक्तिपीठ कहा गया है। क्या आप जानते हैं, मां Bamleshwari 10 महाविद्याओं में से एक बगुलामुखी का ही रूप है। एक लोक कथा अनुसार राजा विक्रमादित्य ने मां Bamleshwari से वर मांगा। मां बमलाई प्रकट होकर राजा विक्रमादित्य को वनवांछित वरदान प्रदान कर राजा की विनती से साक्षात Dongargarh में प्रतिष्ठित हो गई। चारों ओर प्राकृतिक सुंदरता से घिरे जांजगीर चांपा जिले के पास मां Chandrahasini का प्रसिद्ध धाम चंद्रपुर है। देवी की आकृति चंद्रहास अर्थात चंद्रमा के समान मुख होने के कारण उन्हें Chandrahasini देवी कहा जाता है। एक ओर जहां महानदी अपने स्वच्छ जल से माता चंद्रसेनी के पांव पखारती है, वहीं दूसरी ओर मार नदी क्षेत्र के लिए जीवनदायिनी से कम नहीं है। हरे भरे वनों वाला चतुर्गढ़, जो छत्तीसगढ़ का कश्मीर कहा जाता है, वहां प्राचीन काल में महिषासुर मर्दिनी की आराधना होती है। माता की इस भव्य मंदिर में उनकी 12 भुजाओं वाली प्रतिमा स्थापित है। माना जाता है कि महिषासुर का वध इसी स्थान पर किया गया था। दिलचस्प बात यह है कि इस मंदिर में स्थापित प्रतिमा की आंखों में लगातार देखने से मां के पलक झपकने का एहसास होता है।
शास्त्र के अनुसार मां विंध्यवासिनी श्री कृष्ण की बहन है। इन्हीं का एक रूप धमतरी में बिलाई माता के रूप में विराजमान है। Chhattisgarh में अनेक स्थानों पर जैसे कोरबा में सर्वमंगला, Raipur में Mahamaya, बागबाहरा में देवी चंडी, जतमई में घटा रानी, बालोद में मां गंगा, रायगढ़ में बूढ़ी मां साक्षात रूप से भक्तों की विपदा हरती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अपने साकार रूप में Chhattisgarh की डोंगरी, पहाड़ियों, घनघोर जंगलों एवं गुफाओं में निवास करके जन सामान्य को प्रकृति से जुड़े रहने का संदेश देती है। प्रदेश की सुख समृद्धि की कामना के साथ आप सभी को Navratri पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं, हार्दिक बधाई। जय अम्बे, जय दुर्गे, जय काली, जय Mahamaya, जय Bamleshwari, जय दंतेश्वरी और सभी माताओं को मैं प्रणाम करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।